हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम 20 क्वेश्चंस देखेंगे आपके सिनोनिम से। अगर आपकी फीडबैक अच्छी रही इस वीडियो को लेकर तो हम नेक्स्ट वीडियो में 30 क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे और इस तरीके से हम आपके सिनोनिम्स के पार्ट्स को जल्दी से सॉल्व कर लेंगे। और आपको देखिए, मैंने आपको क्लूज़ दिए हैं ताकि जिसके थ्रू आप रिमेंबर कर सकें, काफ़ी लंबे तक इन क्वेश्चंस को रिटेन कर सकें। देखिए, आपको अभी तो एकदम से रिमेंबर हो जाएंगे, बट आपको एक you know periodically इन चीज़ों को देखना होता है, तो आप दो तीन दिन बाद फिर से देख लीजिए तो आपको ये काफ़ी लंबे समय तक रिटेन रहेंगे, रिकॉल करने में इजी रहेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट वर्ड है जो हमारा इररिवोकेबल। तो आपके पास यहाँ पर दो हिंट दिए हैं, एक तो है आपके पास क्लॉक और एक दी है मर्द की ज़बान। तो देखिए, अगर आपने साउथ की मूवीज़ देखी होंगी तो वहाँ पर आपको पता है कि जो एक्टर जो है कुछ भी कमिटमेंट कर देता है, ठीक है, तो मतलब वो सोच लीजिए कि हंड्रेड परसेंट होगा ही होगा। जैसे या फिर वो वांटेड का डायलॉग था कि जो मैंने एक बार कमिटमेंट करती तो मैं फिर किसी की भी नहीं सुनता, कुछ ऐसा ही था, वांटेड का था या शायद दबंग का था। तो कहने का मतलब है इरिवोकेबल का मतलब होता है कि अटल, जिसे आप चेंज ना कर सकें। इसी तरीके से जो आपका जो टाइम चला जाता है वो लौट कर वापस नहीं आता है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको जो राइट आंसर देखिए चेंज नहीं होगा, ये तो बदलना होता है, इरिवोकेबल का मतलब अटल, जिसे आप चेंज ना कर सकें, ठीक है। डन भी नहीं होगा। रिवर्सिबल का मतलब होता है जो रिवर्स हो सकता है। मैंने आपको कुछ बोल दिया, वो मैंने रिवर्स ले लिया, मैं अपने शब्दों को वापस लेता हूँ। ऐसे तो शब्द जो बोल दिए बोल दिए, ठीक है, बट वो एक स्टेटमेंट सी हम पास करते हैं कि मैं अपने शब्दों को वापस लेता हूँ। तो अनअल्टरेबल का होता है, ठीक है, अनअल्टरेबल का मतलब होता है जो आप चेंज नहीं कर सकते। स्पेशली हम बात करते हैं डिसीजन की विच कांट बी चेंज्ड। आपने देखा कि हम अपनी जो जीन होती है, डेनिम होती है, उसे हम अल्टर करवाने के लिए देते हैं, तो वही मतलब आप उसे चेंज करवा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इरिवोकेबल का मतलब वो आपका अनअल्टरेबल, जो चेंज ना हो सके, ठीक है, जो अटल है या जिसे आप रिवर्स ना कर सके। तो आपका ये हिंट था। I hope आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट है आपका एडॉन। तो यहाँ पर देखिए आपके पास जो हिंट है कि यहाँ पर ये मेकअप है और मेकअप से आपको पता है क्या होता है, मतलब मेकअप से आप खुद को संवारते हो, ब्यूटीफाई करते हो। तो एडॉन का मतलब होता है, एडॉन का मतलब होता है आपका सजाना या डेकोरेट या प्रेटिफाई, ठीक है। तो ये आपके हो गए इसके सिनोनिम। तो मैंने आपसे बताया कि एडॉन का मतलब होता है ब्यूटीफाई। तो आप यहाँ से याद रख सकते हैं कि मेकअप से मतलब आप खुद को और सजा सकते हैं। तो ये आपका हो गया एडॉन।
Commotion, तो यहाँ पर आपको देख रहा होगा कि यहाँ पर ये लाउड स्पीकर ऑन है और you know एक डिस्टर्बेंस सी हो रही है। तो कमोशन का मतलब होता है आपका जब आपका you know great noise हो, बहुत शोर हो, ठीक है, या बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट हो, तो उसकी वजह से क्या होता है कि एक जब शोर होता है तो उसकी वजह से आपको क्या होती है, डिस्टर्बेंस, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपका जो है वो राइट आंसर <coughs> हो सकता है, सॉरी है, तो option C is the right answer. Nurture, nurture का मतलब क्या होता है? तो नर्चर का अगर हम यहाँ पे देख रहे तो यहाँ पर आपने ये पौधे देखे कि ये अभी अभी ग्रो होना स्टार्ट हुए हैं, तो नर्चर का मतलब होता है टू ग्रो। डिनाई का आपको पता है, बट यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शन है, regain, refuse, repair and reduce. तो डिनाई का मतलब होता है मना करना, तो यहाँ पर जो होगा आपका रिफ्यूज जो है वो आपका राइट आंसर होगा। आपको अपना स्कोर जो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको कितने क्वेश्चंस आते थे और कितने आपको अब रिमेंबर हो चुके हैं। एब्यूज़, एब्यूज़ का मतलब देखिए, अगर हम आपको पता है कि डांटना या you know गालियाँ देना, ठीक है, या किसी को प्रताड़ित करना, तो यूज़ तो नहीं होता है। प्रेज तो आपका प्रशंसा होता है, रेज भी नहीं होता है। तो स्कॉन जो है आपका right answer, option C is the right answer. Docile, तो डोसाइल का अगर यहाँ पर देखें, यहाँ पर ये नो मेडिटेशन कर रही है, तो मेडिटेशन से क्या होता है कि आपका जो माइंड कूल होता है, आप अपने को अच्छे से जानते हो और दूसरों के प्रति आपके जो you know एक विनम्र भाव आता है, आप थोड़े उनके लिए इज्जत देते हो, इस तरीके से मतलब आपका माइंड जो है वो पॉजिटिव एनर्जी लेकर आता है। तो इस तरीके से जो यहाँ पर डोसाइल का जो मतलब होता है, डोसाइल का मतलब होता है आपका विनम्र, मॉडेस्ट। तो यहाँ पर या कर्टियस जिसे हम कहते हैं, सॉफ्ट या नाइस जिसे हम कहते हैं, तो जो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होता है सबमिसिव। और स्टबर्न का तो ऐसा ही होता है, थोड़ा you know attitude वाला, ठीक है, इस तरीके से स्टबर्न का मुझे एग्जैक्ट हिंदी मतलब याद नहीं आ रहा है, बट स्टबर्न का you know थोड़ा घमंडी टाइप आता है। स्ट्रॉन्ग या चेंजेबल तो नहीं होगा, तो option A is the right answer. Considerate, considerate का देखिए क्या होता है, जो कंसीडरेट में आपको होता है कि जब आप you know दूसरों की जो आपकी जो विशेज़ होती हैं या उनकी जो फीलिंग्स है आप उनको you know ध्यान में रखते हो, उनकी जो बातों को समझते हो, तो उसे कहते हैं हम कंसीडरेट। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी थॉटफुल। देखिए आपको लग रहे होंगे कि बहुत ही हमने ये कंसीडर आपने पढ़ा है तो कंसीडरेट तो आप कर ही लोगे, बट देखिए I am sure कि जब आपको यही क्वेश्चन मान लीजिए एग्जाम में आ जाए तो मैक्सिमम लोग इसे गलत कर देंगे, because या तो वो एग्रीएबल पर लगा देंगे या लाइक माइंडेड पर लगा देंगे, बट जिसका right answer option D thoughtful.
फ्रूगल, फ्रूगल का आपको बताना है क्या होता है, तो मैंने यहाँ पर देखिए ये आपको हिंट दिया है कि यहाँ पर ये पैसों को बहुत ही you know चिंदी को इकट्ठे कर रही है, कॉइन्स को इकट्ठा कर रही है, और यहाँ पर आपने देखा कि पैसों को ताला लगा दिया, मतलब ये खर्च नहीं करने हैं। तो ऐसा कौन करता है जो आपके माइजर होते हैं, यानी कि जो कंजूस होते हैं। तो फ्रूगल का मतलब होता है आपका कंजूस, तो option B is the right answer, miserly. Economical तो देखिए कुछ चीज़ होती है जो you know आप आपके हिसाब से जिसे आप इजीली परचेज कर सकते हो इकोनॉमिकल, बट आपके पास पैसा होते हुए भी आप खर्च नहीं करना चाहते, उसे कहते हैं आप माइजरली या जिसे हम उसे कहते हैं कंजूस। इरेजोल्यूट, तो देखिए अगर आप यहाँ से हिंट देखें नो यस मे बी, तो आप कंफ्यूजन है कि आप डिसाइड ही नहीं कर पा रहे कि हाँ ना या मे बी, कुछ भी हो सकता है, हाँ भी हो सकता ना भी हो सकता, हाँ या ना कुछ भी। तो यहाँ से जब आपकी बात आती है इरेजोल्यूट का मतलब होता है अनसर्टेन, डगमग, जिसका आप कुछ फिक्स ना हो, ठीक है, तो इसे कहते हैं हम अनडिसाइडेड। मोटिव, मोटिव तो आपको पता ही है, मोटिव होता है आपका इंटेंशन, रीजन नहीं होगा यहाँ पर। Option C is the right answer. Pity, pity का जो हमारा होता है वो दया होती है, सिंपथी होती है। और पिटी का अगर हम राइट आंसर देखें तो यहाँ पर जिसका right answer option B mercy. और देखिए काइंडनेस तो आपकी सबके साथ होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर अब मर्सी का अगर हम देखें तो यहाँ पर ये नो मे बी ये गरीब हो सकता है, ठीक है, तो आपको एक दया भाव आया तो आपने उसे पैसे दे दिए, बट काइंडनेस तो आपका नेचर हो सकता है, you know आप किसी साथ फ्रेंडली हो सकते हैं, ठीक है, लवेबल हो सकते हैं, एंजॉयबल हो सकते हैं, तो ये चीज़ें हो सकती हैं। बट पीटी का जो है आपका वो है मर्सी। क्वैश, तो क्वैश एक तो आ, देखते हैं पहले हम इसका, यहाँ पर थोड़ा ये अदालत से रिलेटेड है, डिसीजन से रिलेटेड है। अब हम यहाँ पर एक न्यूज़ पढ़ते हैं, ये रिसेंट ही न्यूज़ I think एक दिन पहले की। YouTube moves Madras high court for quashing FIR in connection with misappropriating fund collected for temple renovation. मतलब जो यूट्यूबर था उसके खिलाफ एफआईआर हुई है कि उसने मतलब फंड्स इकट्ठे कर दिए टेंपल के नाम पे कि उसे आपने रेनोवेट रेनोवेशन करवानी है, उसे मतलब उसे ठीक करवाना है। तो क्वैश का मतलब होगा मद्रा मद्रास हाई कोर्ट के लिए गया। क्वैश का मतलब होता है कि उसके जो खिलाफ एफआईआर है उसे रिजेक्ट कर दिया जाए, उसे स्टॉप कर दिया जाए या बंद कर दिया जाए, ठीक है। तो क्वैश का जो मतलब होता है वो होता है आपका रिजेक्ट, ठीक है। कभी कभी जैसे आपके जो हाई कोर्ट्स डिसीजन दे देते हैं तो लोग you know supreme court move करते हैं उस डिसीजन के you know against, तो जो है वो सुप्रीम कोर्ट उस जजमेंट को क्वैश कर देता है हाई कोर्ट के। क्वैश का मतलब होता है रिजेक्ट होता है। जब कोई भी चीज़ आपकी you know जो ऑफिशियल जो आपका डिसीजन होता है आप उसे लीगल नहीं मानते हैं, ठीक है, तो उसे कहते हैं हम क्वैश, या उसे जब आप रिजेक्ट कर देते हैं। रिस्ट्रिक्ट आपको पता है, रिस्ट्रिक्ट का मतलब होता है रोकना, प्रोहिबिट या प्रोहिबिशन। तो ऑप्शन बी आपका जो है यहाँ पर राइट आंसर है। और कर्टेल का मतलब होता है आपके पास घटाना। रिटेन तो आपको पता ही है, जैसे you know वापस लेना या बुला लेना। जैसे आपके आईपीएल में प्लेयर्स रिटेन होते हैं, मतलब जैसे कोई पंजाब से खेल रहा है तो फिर से उन्होंने ले लिया, मतलब वो रिटेन कर लिया उन्होंने, फिर से अपने पास ही रख लिया। तो रिटेन आप इस तरीके से you know एक मोटा मोटा अंदाज़ा लगा सकते हैं। एंटिसिपेट आपको पता है कि एंटिसिपेट का, एंटिसिपेट यानी कि आप एक अंदाज़ा सा लगा रहे हैं, तो एंटिसिपेट का मतलब होता है आपका एक्सेप्ट, ठीक है, मतलब आप एक पूर्वानुमान लगा रहे हैं। एक्सेप्ट आपको पता है you know स्वीकृत करना यानी या मानना। एंटागोनाइज का आपको मुझे बताना है कि एंटागोनाइज का मतलब क्या होता है। जैसे आपने ये भी देखा होगा कि कई बार जो you know accused होते हैं वो पहले एंटीसिपेटरी बेल के लिए कोर्ट चले जाते हैं, मतलब गिरफ्तार होने से पहले ही वो आपकी एक बेल के लिए चले जाते हैं कि वो गिरफ्तारी से बच सकें, उसे कहते हैं एंटीसिपेटरी बेल। तो आप ये भी याद रख सकते हैं, समटाइम कभी आपसे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में पूछा जा सके। ट्रिमेंडस बहुत बार ये वर्ड आता है, तो चार ऑप्शन है आपके पास, ऑसम, रिमार्केबल, कंसीडरेबल और एक्सेसिव। तो अब आपको मुझे बताना है यहाँ पर इसका जो है वो राइट आंसर क्या होगा। अब जो हमारा सन है उसके पास एक्सेसिव एनर्जी है, ख़त्म ही नहीं हो रही है, ठीक है, सालों मतलब लाखों सालों से चलता जा रहा है, you know आपको एनर्जी दे रहा है, बट फिर भी इसकी एनर्जी ख़त्म नहीं हो रही है। ट्रिमेंडस का मतलब होता है very large, excessive. Option D is the right answer. Awesome नहीं होगा, रिमार्केबल या कंसिडरेबल भी नहीं। मैटिकुलस जो आपके डिटेक्टिव्स होते हैं उनके पास जनरली आपको एक you know lens मिलता है, पॉकेट्स में रख रखते हैं। तो मैटिकुलस का मतलब होता है जब वो आपको बहुत ही माइन्यूट सी या छोटी चीज़ों को देखना होता है या सूक्ष्म जिन्हें हम हिंदी में कहते हैं उन चीज़ों को देखना होता है। तो मैटिकुलस क्या होता है आपका सूक्ष्म, और जो पेन स्टॉकिंग होती है उसे क्या कहते हैं हम, मैटिकुलस का जो सिनोनिम है सूक्ष्म, आप जिसे याद कर सकते हैं। एबंडेंट कई बार आता है, एबंडेंट का मतलब होता है प्रचुर मात्रा में या प्रचुर। तो सफिशिएंट तो इतना होता है कि मतलब बस गुजारा करने लायक। प्लेंटीफुल होता है कि हाँ काफ़ी है, तो प्लेंटीफुल का जो यहाँ पर एबंडेंट का जो राइट आंसर होगा प्लेंटीफुल। यहाँ पर देख सकते हैं आप इसके पास प्लेंटीफुल मनी है, मतलब खूब पैसा है, तो option B is the right answer.
एक्वेंट, तो यहाँ पे देखिए आपस में हाथ मिला रहे हैं, शायद ये भी यहाँ पर न्यू फैमिलीज़ हैं, तो ठीक है आपस में हाथ मिला रहे हैं और जान पहचान कर रहे हैं। तो एक्वेंट का मतलब होता है to introduce. Option B is the right <coughs> answer. Arouse का तो होता है आपका, जैसे आपने यू नो सम, अगर आप उत्तेजित हैं या इंटरेस्ट हैं तो ये आपके हैं जो वो आ, इसका मीनिंग हो सकता है। तो ये थे आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस। आप अपना स्कोर मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपको वीडियो कैसी लगी आप वो भी बता सकते हैं, बिकॉज देखिए जितने भी हिंट्स होते हैं वो खुद सोचने पड़ते हैं कि यहाँ पर क्या जो है वो आपका सही बैठ सकता है। तो ये सब कुछ इंटरनेट पर अवेलेबल है, बट आपको खुद दिमाग लगाना पड़ता है कि आपको कौन सी पिक्चर इसमें सेट बैठानी है। देखिए मैंने आगे भी जो है वो आपके सिनोनिम्स लिखे हैं, ठीक है, मैंने साठ तक कर लिए हैं। तो जिस तरीके से इस वीडियो पर रिस्पॉन्स रहेगा उस तरीके से मैं आगे करवाऊँगा, तो आप अच्छे से तैयारी कीजिए। सिनोनिम्स हम अच्छे से कर लेंगे, एंटोनिम्स के लिए टाइम रहा तो वो भी करेंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a good time, take care.